Hey everyone, this is Chandni Nani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ अगर आप डिफरेंट कोर्सेज जैसे कि स्पोकन इंग्लिश कोर्स, अगर आप अपनी इंग्लिश जो है वो सुधारना चाहते हैं, आपको लगता है कि मुझे इंग्लिश एज अ लैंग्वेज बहुत अच्छी लगती है बट मैं थोड़ा कॉन्फिडेंस you know नहीं गेन कर पा रहा हूँ और मुझे कॉन्फिडेंट बनना है इंग्लिश में, तो डेफिनेटली आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा कोर्स है, वो है स्पोकन इंग्लिश कोर्स। साथ ही साथ अगर आप एन टी एस सी ओलंपियाड जैसे वीडियोस देखेंगे तो आपका जो ज्ञान है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से रिलेटेड, तो डेफिनेटली आप एन टी एस सी और ओलंपियाड के वीडियोस भी देख सकते हो। इन एडिशन टू दिस, आप जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए एक you know dream बना के बैठे हो, एक गोल बना के बैठे हो कि मैं I I T JEE crack करूंगा, मैं नीट क्रैक करूंगा, मुझे S S C bank competitive exams, R R B या यू पी एस सी ये सब क्रैक करने हैं और मैं इसकी पढ़ाई डेफिनेटली स्टार्ट कर दूंगा, तो स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि पूरे कोर्सेज जो हैं वो Magnet Brains पे अवेलेबल हैं और ये सारे वीडियोस अगेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। आपको कोई पेमेंट, कोई सब्सक्रिप्शन, ये सब चीज़ों में पड़ना ही नहीं है। आपको क्या करना है, सीधे जाना है और वीडियोस देखना है। तो अगर आप चाहते हो कि 24/7 आप अपने घर पे बैठ के जब चाहें तब अपनी पढ़ाई कर सकें, वो भी बिल्कुल बेस्ट कंटेंट के साथ, तो प्लीज़ आप Magnet Brains की वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिए। अब कैसे विजिट करते हैं वेबसाइट, कैसे करते हैं वीडियोस को एक्सेस, सब बताऊंगी इन डिटेल, बट इस वीडियो के अंत में। फिलहाल के लिए बात कर सकते हैं आज के टॉपिक की। तो आप सब जानते हैं कि हमने चैप्टर नंबर 7 को अभी फिलहाल ही खत्म किया है, जहां हमने द ट्रीज पोएम को बहुत अच्छे से पढ़ा, राइट। तो हमने चैप्टर बहुत बड़ा था वो चैप्टर 7, तो हम बहुत देर से वो पढ़े जा रहे थे, बट अब हम स्टार्ट करेंगे एक नया पार्ट, एक नया चैप्टर जो होने वाला है चैप्टर नंबर 8। ये जो चैप्टर है इसका टाइटल है mijbil the otter और इसका हम part 1 देखेंगे। अब देखो कंफ्यूज नहीं हो रहा है part 1 से। mijbil the otter में आपको 4 सेक्शंस दिए हुए हैं, ठीक है, ऐसे करके ना सेक्शंस दिए हुए हैं आपको, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे आज के वीडियो में, नहीं। part 1 में हम कवर करेंगे the first like part of the story, like in the sense कि पहले क्या हुआ, ठीक है ना, मतलब एक जर्नी जो है वो स्टार्टिंग की वो हम पढ़ने वाले हैं, तो उसमें हम ये दोनों पार्ट्स को डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में आपकी बुक में दिए हुए पहले और सेकंड हिस्से को हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, जैसे हमने कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में पढ़ा हुआ है, और जो तीसरा और चौथा पार्ट है उसे हम कंटिन्यू करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको अभी ये दोनों पार्ट्स को अच्छे से क्लियरली समझ जाना है, पहले और दूसरे को, जो part 1 के अंतर्गत है, यानी ये वीडियो का part 1 है, चैप्टर का part 1 नहीं, वीडियो का part 1 है, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई आपको। तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे मिजबिल, जो कि एक ऑटर है। ऑटर क्या है, ऐसा कुछ दिखने वाला जानवर। कई लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है क्या ये सील है, क्या ये नेवला है, तो कई कंफ्यूजन होते हैं और चैप्टर में भी ये बात की जाएगी, बट एक्चुअली ये एक ऑटर है जिसे हिंदी में उदबिलाव।
कहा जाता है। अब ऑटर के बारे में हम एक रियल कहानी पढ़ेंगे जो कि हमारे ऑथर मैक्सवेल जो हैं वो हमसे शेयर करेंगे। तो जो मैक्सवेल हैं वो जाने जाते हैं कि उनके पास एक पेट था ऑटर, जिसे उन्होंने पाला है, और उससे रिलेटेड वो कई चीज़ें आपसे शेयर करेंगे जिसको पढ़ने के बाद, लाइक जब हम दूसरा वीडियो भी देख लेंगे, आपको समझ आएगा कि एक इंसान और एक जानवर के बीच का ये जो प्यारा सा बॉन्ड है वो कितना ब्यूटीफुल है, कितना खूबसूरत है, और वही हम पढ़ने वाले हैं। सेम चीज़ आपके घर में भी आपने देखी होगी अगर आपके पास कोई पेट है तो। जो भी डॉग लवर्स हैं, कैट्स लवर्स हैं, और आपको लगता है आपके घर में ना किसी ने एक डॉगी को रखा है, पाला है, या किसी ने एक बिल्ली को पाला है, तो बहुत ही ज़्यादा एक अटैचमेंट हो जाती है, राइट। फिर हम ना बहुत ऐसे ट्रीट करते हैं उसको एज अ फैमिली मेम्बर, और वही चीज़ आपको यहाँ ऑटर के केस में दिखेगी। बट होता क्या है ना, अक्सर लोग सिर्फ इसलिए जानवर पाल लेते हैं क्योंकि उनको लगता है ओ ये तो कितना क्यूट है, इसको तो घर पर रखना पड़ेगा, बट ये गलत बात है, ठीक है। क्योंकि आपको जब तक पूरी कहानी नहीं पता कि कैसे एक जानवर का ध्यान रखा जाता है। अगर फॉर, फॉर इंस्टेंस अगर हम मान लें आपने एक डॉगी रखा है अपने घर पे, क्यूट सा पपी पाला है या फिर, तो आप सिर्फ उसको क्यूट क्यूट करके नहीं पाल सकते हो, राइट। आपको पूरा ध्यान देना पड़ेगा उसकी क्लीनिंग का, उसकी ग्रूमिंग का, उसके वैक्सीनेशंस का, देन उसके डॉक्टर के रूटीन चेकअप्स का, उसके खाने का, उसके टाइम टेबल का, वॉक पे ले जाने का, उसका जो भी डेली का एक्टिविटी है उसका, राइट। तो आपको सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी जैसे कि एक छोटे ह्यूमन बेबी का रखा जाता है। तो उसी पे बेस्ड आपको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। वैसे वो ना आपके एग्जाम में आएगा नहीं, बट क्योंकि मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोग पेट रखते हैं घर पे, तो उनको पता होना चाहिए, उनकी आंखें खुल जानी चाहिए कि अगर ध्यान नहीं दे रहे हो अपने पेट पे तो इस तरीके से चीज़ों को फॉलो करो। फिर हम इस कहानी के आगे बढ़ने वाले हैं, लाइक जो मेन पैराग्राफ है उस पर फिर हम धीरे से आएंगे। क्लियर? ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं विथ अ लॉट, यू नो, छोटा मोटा नहीं, बहुत ही बड़ा सा introduction. So let's read it and find out कि एग्जैक्टली ये चैप्टर किस बारे में बात कर रहा है, ऑल्सो क्या क्या चीज़ें हैं जो एक पेट ओनर को ध्यान में रखना चाहिए। तो सबसे पहले दिया है before you read, Mijbil the otter is written by Gavin Maxwell. सबसे पहले ये जो चैप्टर है वो किसने लिखा है, गेविन मैक्सवेल पे। कृपया करके इस क्यूट से, अ, पपी की तरफ बस मत देखते रहो, यहाँ पर ध्यान लगाओ अपना, ठीक है। I know it's very cute और डिस्ट्रैक्ट कर रहा है वो आपको, बट कोशिश करो कि यहाँ पे ध्यान दो और इस चीज़ को पढ़ो, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है वो किसने लिखा है, गेविन मैक्सवेल ने, अ, जो कि एक अपना ही इंसिडेंट बता रहे हैं related to otter. Gavin Maxwell lives in a cottage in Camusfearna in the West Highlands in Scotland. कहाँ रहते हैं वो, वो बताया गया है। तो गेविन मैक्सवेल जो हैं वो एक कॉटेज में रहते हैं। कॉटेज ना एक अलग तरीके का बंगला टाइप का बना रहता है, छोटा सा घर होता है बट बंगले टाइप का लुक होता है, बट छोटा बंगला होता है, ठीक है, उसे कॉटेज कहते हैं। और ये जहाँ रहते हैं उस जगह का नाम है कैमसफियरना, जो कि वेस्ट हाईलैंड्स स्कॉटलैंड में पड़ता है, ठीक है।
When his dog Johnny died, तो मैक्सवेल का एक पेट था जो कि एक डॉग था और उसका नाम था जॉनी, ठीक है। तो उनके डॉग की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाती है और अगर कोई पेट लवर है जिसने कभी भी किसी पेट को खोया है तो वो बहुत दुखदाई होता है, किसी को भी खोना बहुत दुखदाई होता है और पेट के साथ भी एक अलग ही बॉन्ड फॉर्म्ड हो जाता है, राइट। तो वही चीज़ यहाँ पे हुई है कि जब से उन्होंने अपने डॉग जॉनी को खोया है, Maxwell was too sad to think of keeping a dog again. वो इतने दुखी हो गए थे कि उनको लग रहा था कि अगर मैंने एक और बार दूसरे डॉग को पाला तो वो नहीं कर पाएंगे वो सारी चीज़ें मैनेज, क्योंकि उनको ना सिर्फ फिर अपने जॉनी की याद आएगी, जो जॉनी उनका डॉग था, ठीक है। तो वो बहुत बहुत दुखी हो गए थे और इसीलिए उन्होंने एक और बार एक डॉग को पालना सही नहीं समझा। But life without a pet was lonely. But कई लोग हैं, आपने देखा होगा कि कई ऐसे लोग होते हैं जो फैमिली से दूर रहते हैं या शायद उनकी फैमिली में ज़्यादा कोई होता नहीं है, तो वो पेट को पालते हैं ताकि उनके घर में ना कोई हो, लाइक ऐसे अकेले अकेले ना रहे वो। और ऐसे कई केसेस हैं, ठीक है, फॉरेन कंट्रीज में तो बहुत केसेस आपको दिख जाएंगे ऐसे। तो यहाँ पर ये जो ऑथर है उनको लग रहा था कि बिना पेट के रहना बहुत ही अकेलेपन जैसा हो जाएगा और पेट तो चाहिए बट डॉग नहीं पाल सकते वो। तो फिर उन्होंने क्या सोचा, Read what happened then in Maxwell's own words. और अब हम पढ़ेंगे गेविन मैक्सवेल के शब्दों में ही कि एग्जैक्टली क्या हुआ। तो वो हमें पूरी कहानी बताएंगे कि क्या हुआ, कैसे उन्होंने नेक्स्ट जो पेट है वो पाला और क्या चीज़ें हैं। बट पहले इसको हिंदी में पढ़ लेते हैं, ठीक है। mijbil the otter Gavin Maxwell द्वारा लिखा गया है। तो आपको ये नाम पता है, ध्यान क्यों रखने में इजी हो जाएगा, बिकॉज हम इनका नाम बार बार पढ़ेंगे, हम मैक्सवेल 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 बहुत बार पढ़ने वाले हैं, ठीक है। गेविन मैक्सवेल स्कॉटलैंड के वेस्ट हाईलैंड्स में कैमसफियरना में एक छोटे मकान में रहते हैं। कैमसफियरना, ठीक है, छोटा मकान बोला है मैंने, मैंने ये नहीं बोला कि वो बंगले में रहते, बंगले जैसा लुक होता है, एक छोटा सा झोपड़ी टाइप का भी बोल सकते हो, बट इतना भी नहीं कि जो यू नो आपके दिमाग में आ जाए झोपड़ी सोचने से, छोटे से घर में रहते हैं, बस इतना दिमाग में रख लो, ठीक है। कैमसफियरना जगह का नाम ध्यान रखना है बिकॉज इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आएगा आपको एनसीईआरटी में, ठीक है। जब उनके डॉग जॉनी की मौत हो गई, मैक्सवेल फिर से एक डॉग रखने के बारे में सोचकर बहुत दुखी हुए, लेकिन पालतू जानवर के बिना उनका जीवन अकेला था। मैक्सवेल के ही शब्दों में पढ़िए फिर क्या हुआ। तो उनको बहुत अकेला फील हो रहा था, अकेलापन महसूस हो रहा था जब उनके पास कोई पेट नहीं था। तो फिर उन्होंने कुछ तो सोचा, कुछ तो विचार विमर्श किया और उसी के बारे में हम पढ़ेंगे। बट फिलहाल के लिए पहले वो एक एक्टिविटी पढ़ लेते हैं, एक इन्फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं जो बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक्टिविटी कहती है, do you have a pet? क्या आपके पास कोई पालतू जानवर है? If you do, you perhaps know what a pet is, is serious responsibility. अगर आपके पास पेट है तो आपको ये पता होना चाहिए कि पेट रखना, उसका यू नो पालन पोषण करना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी सीरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट। सपोज अगर मैं बोलूँ आपको कि मैं एक ह्यूमन बेबी जो है वो आपके यहाँ पर दस पंद्रह दिन के लिए छोड़कर जाऊंगी, आपको ध्यान रखना है उसका, आपको पता है कितनी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। आपको उसके खाने का, ग्रूमिंग का, टाइम से यू नो एक्टिविटीज़ का, उसके साथ खेलने का, सब ध्यान रखना पड़ता है। वही सेम चीज़ एक पेट के केस में होती है, राइट। तो ये बहुत बड़ी सीरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Read in the box below what the S P C A, क्या है S P C A?
The Society for the Prevention of Cruelty to Animals. ये एक सोसाइटी है जो कि जानवरों के प्रति जो लोग बहुत बेरहमी से बहुत ही गलत व्यवहार करते हैं ना, क्रूअल होते हैं, कठोर होते हैं, क्रूर होते हैं, उनके प्रति ये एक्शंस लेते हैं, ठीक है। तो ये प्रिवेंट करते हैं कि वो क्रूअलिटी फेस ना करनी पड़े जानवरों को, क्लियर। तो ये जो सोसाइटी है दैट इज SPCA, उनका कुछ कहना है वो हम पढ़ेंगे अभी। Has to say about how to care for a pet, कि एक पालतू जानवर का कैसे ध्यान रखा जाता है वो आपको अच्छे से बताने वाले हैं, ठीक है। चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। क्या आपके पास एक पालतू जानवर है? यदि है तो आप शायद जानते हैं कि एक पालतू जानवर एक गंभीर जिम्मेदारी है। नीचे दिए गए बॉक्स में पढ़ें कि SPCA यानी कि Society for the Prevention of Cruelty to Animals का पालतू जानवरों की देखभाल के बारे में क्या कहना है। तो बहुत ही प्यारा सा एक बॉक्स है, मुझे लगता है कि जो पेट ओनर्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा एक डिस्क्रिप्टिव सा पैराग्राफ है, तो डेफिनेटली इसको ध्यान से सुनना है। भले आपके घर में पेट है या नहीं है, क्या पता फ्यूचर में आप किसी पेट को ओन करें, तो कैसे ध्यान रखना है वो अभी से सीख लो, क्लियर। चलिए पढ़ते हैं इस पूरे बॉक्स को। Owning a pet is a lifetime of commitment, up to 10 years or more if you own a dog or a cat. एक पालतू जानवर रखना घर पे ये आपके लिए ना बहुत लंबे समय का कमिटमेंट हो जाता है। अगर आप एक डॉग को या आप एक कैट को एज अ पालतू जानवर रखते हो तो आप कम से कम मान लीजिए कि 10 साल तक तो आपको उसका ध्यान रखना ही पड़ेगा। इन्वॉल्विंग कंसिडरेबल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो सिर्फ ध्यान नहीं रखना होता, उसके साथ प्यार से खेलना नहीं होता, ऐसे नहीं करना होता, ओ मतलब क्यूटू ऐसे करना की जरूरत नहीं होती सिर्फ, बल्कि इसके अलावा आपके पास बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ती हैं। The decision to acquire one therefore should not be made by the whole, should be made by the whole family. और इसीलिए एक पालतू जानवर रखने का डिसीजन पूरे परिवार का होना चाहिए। जैसे कि अगर आपने कभी नोटिस किया हो, कई बार ऐसा होता है जब हम छोटे होते हैं ना, तो हम अपने पेरेंट्स को जब भी बोलते हैं मम्मा मैं पपी घर ले आऊँ क्या, मम्मा मुझे किटन को घर लेकर आना है, तो मम्मा कहती है बेटा तुम ही ध्यान रखना, फिर मैं तो ध्यान नहीं रख पाऊंगी, राइट। और उस चक्कर में फिर क्या होता है कि नहीं रख पाते हम एक पालतू जानवर को घर पे, क्योंकि डेफिनेटली मम्मा सही है कि उसका ध्यान रखना पड़ेगा, आप ऐसे ही नहीं उसको छोड़ सकते हो, आपको हर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, उसे टाइम देना पड़ता है। इसीलिए जब भी, भी कोई भी किसी पेट को रखने का विचार ला रहा है दिमाग में, तो उसे पूरे परिवार की जो सहमति है वो लेनी चाहिए। Without full agreement by everyone, the pet could end up unwanted. क्योंकि क्या होगा ना, अगर पूरा परिवार सहमति नहीं देगा तो हो सकता है वो जानवर अनवांटेड यू नो फील करे, या फिर वो जब आ तो जाएगा जानवर घर में, बट आप उसका इतना ध्यान नहीं रख पाओगे, या सिर्फ आप रखोगे बाकी नहीं रख पाएंगे, ये बिल्कुल भी यू नो ऐसे कुछ बन जाएगा जो अनवांटेड है, जो कोई नहीं चाहता। Puppies and kittens are so adorable, it is easy to understand why adults and children alike would be attracted to them. भाई जब आप एक छोटे से पपी को देखते हो, जैसे अभी हमने एक इमेज देखी, या आप कभी किटन को देखो, बिल्ली के बच्चे को देखो, oh my god they are so cute, वो इतने अडोरेबल होते हैं ना कि ऑटोमेटिकली कोई बड़ा हो या कोई बच्चा हो, एक जैसा उनका रिएक्शन होता है कि वो बहुत ज़्यादा आकर्षित हो जाते हैं और उन्हें बहुत प्यारे लगते हैं वो क्यूट से पपीज एंड क्यूट सी किटन्स, राइट।
बट क्या सिर्फ इतना ही चाहिए होता है किसी को पालने के लिए? नहीं। तो वही चीज़ वो क्लियर कर रहे हैं, just because you find a animal cute, आप वो रीजन सिर्फ नहीं फॉलो कर सकते हो एक पेट को ओन करने के लिए। डन। चलिए वर्ड्स देख लीजिए, एक्वायर और alike. Acquire means to own, ठीक है, किसी को रखना, सो रखना या अर्जित करना। अलाइक मतलब एक जैसा, इन द सेम वे यानी समान रूप से। डन। चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। एक पालतू जानवर का मालिक होना जीवन भर की प्रतिबद्धता है। यदि आप डॉग या बिल्ली के मालिक हैं तो 10 साल या उससे अधिक तक, जिसमें काफी जिम्मेदारी शामिल है। मैंने आपको बता दिया भैया बहुत जिम्मेदारियां शामिल हैं, इसीलिए एक का अधिग्रहण करने से पहले या उसका निर्णय जो है वो पूरे परिवार द्वारा लिया जाना चाहिए। सभी के द्वारा पूर्ण सहमति के बिना पालतू अवांछित समाप्त हो सकता है, यानी कि you know बिल्कुल तरीके से अनवांटेड हो सकता है कि नहीं चाहिए ये, ठीक है। डॉग का बच्चा और बिल्ली के बच्चे इतने प्यारे होते हैं, यह समझना आसान है कि वयस्क और बच्चे यानी अडल्ट्स और बच्चे समान रूप से उनकी ओर आकर्षित क्यों होंगे। लाइक वो इतने खूबसूरत होते हैं, इतने क्यूट होते हैं, अडोरेबल होते हैं कि आप डेफिनेटली ऐसे हो जाते हो कि हमको तो इसको पालना है। डन, ओके, आगे बढ़ते हैं। Unfortunately, their cute looks are often a disadvantage because people purchase them without consideration and the knowledge on how to take proper care of them. But ये बदकिस्मती से ना जो क्यूट होना है जानवरों का वो उनके लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट हो जाता है, डिसएडवांटेज हो जाता है। क्यों? क्योंकि क्या करते हैं ना लोग, जस्ट बिकॉज उनको क्यूट लगता है कोई एनिमल, उसको ले तो आते हैं घर, बट पता ही नहीं होता उनको कि कैसे उसका ध्यान रखना है या क्या इतना ध्यान रखना पड़ता है, वो चीज़ें पता नहीं होती। और इसीलिए फिर ना क्या होता है, आगे जाके वो जानवर का ध्यान नहीं रखा जाता, या तो फिर वो समय से बहुत पहले दुनिया छोड़ के चला जाता है, या फिर ये लोग ही उसको कहीं पे छोड़ देते हैं या उसका ध्यान नहीं रखते, जो गलत है, राइट? क्योंकि वो बोल नहीं सकता तो आप उसके साथ ऐसा ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हो। तो वही चीज़ वो बोल रहे हैं कि जस्ट बिकॉज आपको लगता है कि ये जानवर क्यूट है इसीलिए मुझे पालना है, तो वो गलत है। आपके दिमाग में होना चाहिए कि भाई क्या-क्या चीज़ें हैं जो मुझे पता होनी चाहिए इससे पहले कि मैं एक पेट ओनर बनूं। The basic points you should keep in mind before adopting a puppy are, suppose for example आपको एक पपी को, एक डॉग के बच्चे को पालना है, तो आप क्या चीज़ें हैं जो ध्यान में रखेंगे। An annual dog license in accordance with government regulations. हर साल का ना एक एनुअल, हर साल मतलब एनुअल होता है, एक लाइसेंस बनता है, डॉग लाइसेंस, ठीक है, जो गवर्नमेंट के रेगुलेशंस के हिसाब से बनता है। अगर आपके पास वो नहीं है तो गलत बात है। अगर आप एक पेट ओनर बनना चाहते हो, आपके पास एक डॉग लाइसेंस होना चाहिए। It's annual vaccination against major diseases. Vaccination के बारे में मुझे बताने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, बिकॉज बहुत फेमस है वैक्सीनेशन वर्ड अब, राइट, फैशन में आ गया है ये वर्ड, तो सबको पता है कि क्या होता है वैक्सीनेशन, राइट। तो डॉग्स का भी क्या होता है ना, हर साल एक वैक्सीनेशन होता है जो बहुत बड़ी बीमारियां होती हैं उसके खिलाफ। टॉयलेट ट्रेनिंग, अब आपने देखा होगा कि कई पपीज को, डॉग्स को ना बहुत टाइम तक ट्रेन करते हैं, जो भी ओनर्स होते हैं उनको बाहर ले जाते हैं वॉक पे, ताकि जो भी उनका बिजनेस है वो कर ले, राइट। तो टॉयलेट ट्रेनिंग देना बहुत ज़रूरी होती है, अदरवाइज हर जगह घर में आप क्लीन करते नहीं बैठोगे। तो ये चीज़ जो है वो आपके दिमाग में होना चाहिए कि आप ये सब कर पाओगे और फिर ही एक पपी को या किसी भी एनिमल को अडॉप्ट करना चाहिए। डन, ओके, चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं।
दुर्भाग्य से उनका प्यारा रूप अक्सर एक नुकसान होता है, क्योंकि लोग उन्हें बिना विचार किए और उनकी उचित देखभाल करने के ज्ञान के बिना खरीद लेते हैं। डॉग का बच्चा अपनाने से पहले आपको जिन बुनियादी बातों का ध्यान रखना चाहिए वे निम्न हैं। सरकारी नियमों के अनुसार एक वार्षिक डॉग लाइसेंस बनता है जो आपके पास होना चाहिए। प्रमुख रोगों के खिलाफ इसका वार्षिक टीकाकरण होता है, वो होना चाहिए। और शौच प्रशिक्षण यानी कि टॉयलेट ट्रेनिंग भी देनी होती है एनिमल्स को, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो आपको लगता है कि मुझे ये तीनों चीज़ें पता हैं और भी अभी लिस्ट खत्म नहीं हुई है, अगर वो सब पता है तो ही किसी पेट को ओन करो। क्लियर? चलिए, रेगुलर ग्रूमिंग एंड बेथिंग, आपको डेली ना ग्रूम करना पड़ता है अपने जो भी पेट है, यानी उसको अच्छे से नहलाना, बेथ कराना, देन यू नो उसका प्रॉपरली ध्यान रखना, ड्राई करना, उसके बाल कुछ कुछ ना डॉगीज होते हैं, मुझे नहीं पता मतलब शायद शिटजू बोलते हैं उस डॉगी को, उनके ना बाल ग्रो करते रहते हैं, आंखों में आते हैं, तो आपको रेगुलर कट कराने पड़ते हैं उनके बाल। तो ये सब चीज़ें बड़ी सुंदर लगती है, सुनने में बड़ी क्यूट सी लगती हैं, बट ये सब जब ध्यान देने की बात आती है ना, कई लोग मिस कर देते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा ओबीडियंस ट्रेनिंग, कि भैया कैसे यू नो डिसिप्लिन में रहना है, वो भी ट्रेनिंग आप देते हो डॉग्स को। Don't forget you should feed your pet a balance diet. आप सिर्फ कुछ भी कभी भी नहीं खिला सकते हो। जैसे अभी ना आप 10th में आपको सेकंड बुक मिलेगी ना पढ़ने के लिए, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, काफ़ी बच्चों ने कंप्लीट चैप्टर रिवीजन देखा होगा तो उनको पता होगा। अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी करके एक चैप्टर है, ठीक है, उसमें ना ट्रिकी नाम का डॉग है जिसकी ओनर मिसेस पंफरे उसे इतना कुछ खिलाती हैं कि बेचारा खा खा के इतना मोटा हो जाता है और उस वजह से वो बीमार हो जाता है। कैसे फिर उसको ठीक करते हैं, क्या समझदारी है, सब आपको पता चलती है उस स्टोरी में। बट वही चीज़ यहाँ पर है कि प्रॉपर बैलेंस डाइट होना चाहिए भाई, उसको सारे न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए। सिर्फ खाने के लिए आपने ये खिला दिया, एक ही चीज़ खिलाए जा रहे हो या कभी भी खिलाए जा रहे हो, वो गलत बात है। Socialization, many dogs are kept confined in cages और tied up to stop them from dirtying the garden or from chewing on shoes. This is wrong and socializing is very important. Socializing एक समाजीकरण सिखाना डॉग्स को बहुत ज़रूरी है कि भाई लोग आए तो आप बाहर ले जाओ उनको, लोगों के सामने उनको लेकर आओ। तो इससे क्या होता है ना कि उनको पता चलता है कि हाँ भाई ये बाकी के इंसान है, मुझे कैसे बैठना है, क्या करना है। बट कई लोग क्या करते हैं ना, उनको अकेले छोड़ देते हैं, बांध देते हैं उनको, या फिर एक पिंजरे में बंद करके रखते हैं घर में, ताकि यू नो आपके जूते ना चबा जाएं आपके डॉग्स, या फिर गार्डन गंदा ना कर दें। तो उन सब चीज़ों की वजह से आप क्या करते हो, उनको बाहर आने नहीं देते, उन्हें सोशलाइज करने नहीं देते हो। A daily dose of exercise, affection and play. रोज उनको प्यार से यू नो डील करना, अफेक्शन दिखाना और रोज उनके साथ खेलना, उनकी एक्सरसाइज हो जाती है उससे, ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। सिर्फ खिला खिला के बिठा दोगे एक जगह डॉग को तो उससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इतनी सारी बातें हैं जो दिमाग में होनी चाहिए इसके पहले कि आप एक पेट को या स्पेसिफिकली एक डॉग को पालो। तो या ये सब चीज़ें ज़रूर ध्यान में रखना अगर कभी भी पेट ओनर बनते हो। और अगर पेट ओनर हो तो ध्यान रखो कि क्या ये चीज़ें फॉलो कर रहे हो। चलिए वर्ड्स देख लीजिए फटाफट से, ग्रूमिंग और सोशलाइजेशन। ग्रूमिंग यानी क्लीनिंग, जिसको हम साज सवार कहते हैं, यानी बहुत प्रॉपरली टिप टॉप रहना। सोशलाइजेशन है the process of training animals so that they can be kept in a place और a close relationship with others, बाकियों के साथ घुल मिल सके डॉगीज, उसे कहा जाता है सोशलाइजेशन, समाजीकरण। डन, ओके। इसी को हिंदी में पढ़ेंगे।
नियमित रूप से साज सवार और स्नान कराना, आज्ञाकारिता प्रशिक्षण। यह न भूलें कि आपको अपने पालतू जानवरों को संतुलित आहार खिलाना चाहिए। समाजीकरण बहुत महत्वपूर्ण है। क्या होता है समाजीकरण? कई डॉग्स को पिंजरों में बंद कर दिया जाता है या उन्हें बगीचे को गंदा करने या जूते चबाने से रोकने के लिए बांध के रखा जाता है और ये बहुत गलत बात है। व्यायाम, स्नेह और खेल की देनी खुराक, आपको देनी खुराक है ये, ठीक है, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसे एक मेडिसिन ज़रूरी नहीं होती सबके लिए, अगर वो बीमार हैं तो वैसे ही जो भी आपके पेट हैं उनके लिए प्यार, एक्सरसाइज, खेल बहुत ज़रूरी होता है हर दिन। Done, okay. Reading up on the subject beforehand is another important requirement and will guide you towards being a responsible pet owner. Selected pet shops and major bookstores provide books on the care of various breeds of pets. क्या दिया हुआ है कि अगर आप ना एक पेट को कैसे पालते हैं उस सब्जेक्ट पे थोड़ा ध्यान से पढ़ाई कर लो या पहले से ही सब कुछ पढ़ लो, रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, कैसे ध्यान रखा जाता है, वो बहुत ज़रूरी है। मेरा मानना है आप किसी भी चीज़ में जाओ ना, सपोज अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आगे जाके अभी आप 10th में, आप 11th में सब्जेक्ट चूज़ करने वाले हो, राइट, तो आप वेट मत करो उस एक महीने का या 15 दिन का जो आपको मिलेंगे जब आप सब्जेक्ट चूज करोगे, हाँ ठीक है, मतलब मुझे बायो अच्छी नहीं लगती, फिर मेरे पास ये बच रहा है, मुझे ये नहीं पसंद तो मैं ये ले लेता हूँ, ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको अभी पूरा ये जो साल भर है ना अपने आप को इवेलुएट करते रहना है। कई वीडियोस हैं चैनल पे, टीचर्स ने ये तक बताया कि आपको क्या सब्जेक्ट चूज करना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या स्ट्रीम्स हैं, आगे जाके क्या फ्यूचर हो सकता है, ये सब चीज़ें ध्यान में रख के ही सब्जेक्ट चूज करना चाहिए। सिर्फ एक चीज़ फॉलो करके कि मुझे ये सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आप फिर बाद में ये ना सोचे कि यार इससे तो मुझे कुछ प्राप्ति नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको जो भी डिसीजन लेना होता है लाइफ में, वो छोटे से छोटा डिसीजन हो या वो कोई भी डिसीजन हो, उसके बारे में पहले से ही जानकारी हासिल करना बहुत ज़रूरी है। कभी भी एकदम से ना डिसीजन मत लिया करो, हमेशा सोचा करो, उसके बारे में रिसर्च किया करो, and then you should come to an conclusion. Clear? Okay. Selected pet shops and major book stores. कई यू नो, um, जो जानवर होते हैं उनकी दुकानें होती हैं, उनकी चीज़ें वगैरह की दुकानें होती है। कई ऐसी दुकानें होती हैं जहाँ पे पेट के बारे में बुक्स होती हैं, तो आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, अलग-अलग ब्रीड के बारे में पढ़ सकते हो, डॉग्स के अलग-अलग पेट्स के बारे में पढ़ सकते हो कि क्या पेट है जिसकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, मैं क्या-क्या ध्यान रख पाऊंगा। वही चीज़ें आप फॉलो करके जो भी पेट है उसको ओन कीजिए। डन? ओके, चलिए ब्रीड वर्ड देख लो क्या होता है। Breeds mean specific group of animals, एक समूह जो प्रॉपर होगा, दैट इज जानवरों का विशिष्ट समूह कि भैया ये ऐसा, um, यू नो लैब्राडोर है, ये शिटजू है, तो ऐसे ब्रीड्स वगैरह हो जाती हैं। डन? ओके, चलिए अब इसी को पढ़ते हैं हिंदी में। विषय पर पहले से पढ़ना एक और महत्वपूर्ण आवश्यकता है और एक जिम्मेदार पालतू मालिक होने की दिशा में आपको मार्गदर्शन करेगा, यानी पालतू जानवर के मालिक होने का। चुनिंदा पालतू जानवरों की दुकानें और प्रमुख किताबों की दुकानें विभिन्न नस्लों यानी ब्रीड और पालतू जानवरों की देखभाल पर किताबें उपलब्ध कराते हैं। तो आप चाहें तो ये किताबें पढ़िए और फिर इससे आपको क्लियर होगा कि क्या हमें करना चाहिए और क्या नहीं। डन? ओके।
अब फाइनली हम आएंगे स्टोरी पे। तो इस तरीके से स्टार्टिंग में आपको कुछ कुछ दिया हुआ है इंट्रोडक्शन। मुझे लगता है ज़रूरी है बताना, um, सिर्फ वो क्यों पढ़ना जो आपके सिलेबस में है, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना अच्छी बात है, राइट। तो आई होप ये सब चीज़ें आपको क्लियर हैं, और अगर किसी को जानते हो जो पेट ओनर है तो प्लीज़ उसको इतना part of the video share करना ताकि वो जाने कि कैसे उन्हें अपने डॉग या कैट या जो भी पेट है उसका ध्यान रखना है। डन, ओके। अब स्टार्ट करेंगे स्टोरी। यहाँ से हमें बताएंगे मैक्सवेल कि एग्जैक्टली क्या हुआ, उनका डिसीजन क्या था आफ्टर जब जॉनी जो है उनका डॉग वो चला गया, बट उनको पेट चाहिए था बट डॉग नहीं चाहिए था, तो क्या डिसीजन लिया उन्होंने। Early in the new year of 1956 I travel to southern Iraq. जहां भी आए आएगा खुद हमसे जो गैविन मैक्सवेल है वो बात कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि उन्नीस सौ पैंसठ, सॉरी, छप्पन का जो नया साल है उसकी स्टार्टिंग में ही वो कहाँ गए हुए थे, सदर्न इराक गए हुए थे। By then, it had crossed my mind that I should like to keep an otter instead of a dog. तब तक इनके दिमाग में आ चुका था कि मुझे एक ऑटर को एज अ जानवर रखना है, एज अ पेट रखना है, ना कि एक डॉग को। और ये चीज़ तब तक उनके दिमाग में आ चुकी थी। क्रॉस माई माइंड मतलब कोई बात आपके दिमाग में आके गुजर चुकी हो, that is crossed my mind. And that Camus Fianna ringed by water or stone throws from its door would be an eminently suitable spot, spot for this experiment. क्या दिया हुआ है? ऑल्सो कैमस फियना वही जगह जो मैंने आपको बताई थोड़ी देर पहले जहां पर केविन मैक्सवेल रहते हैं, वो ऐसी जगह है जो चारों तरफ पानी से घिरी हुई है, रिंग्ड बाय वाटर, ठीक है। A stone's throw from its door, यानी कैमस फियना में जिनका घर है उस दरवाजे से अगर आप एक पत्थर फेंकोगे कितनी दूरी कवर होगी, थोड़ी सी दूरी कवर होगी, राइट, उतनी दूरी पे पानी है, यानी कि बहुत छोटी सी दूरी पे, कम दूरी पे पानी भी है। तो ये बहुत अच्छी बात है। Would be an eminently suitable spot for this experiment, और इसीलिए ये जगह कैमस फियना एक बेहतरीन जगह होगी इस एक्सपेरिमेंट के लिए। एक्सपेरिमेंट क्या है? ऑटर को पालने का। क्यों है भाई ये बेहतरीन जगह? क्योंकि ऑटर को चाहिए होता है पानी, वो पानी वाली जगहों पर रहते हैं और यहाँ पे खूब पानी है। डन, ओके। चलिए अब सारे शब्द देख लेते हैं। सबसे पहले क्रॉस्ड माय माइंड, इसका मतलब है a thought came into my mind. कोई भी विचार जब आपके दिमाग में आता है ना, एक विचार जो मेरे मन से गुजरा, ऐसे कहना है अगर आपको, तो आप कह सकते हो this thing crossed my mind. Clear? Otter का मतलब है a mammal with four legs, चार पैर होते हैं, एंड शॉर्ट ब्राउन फर, छोटा सा ब्राउनिश कलर का फर होता है, that swims well and eats fish, जो अच्छी खासी स्विमिंग कर लेता है, पानी में रहता है ऑब्वियसली, और, अ, मछली खाता है। इसको हिंदी में उदबिलाव बोलते हैं। क्लियर? ओके, चलिए अब इसी के आगे वर्ड देखते हैं जो कि है a stone's throw, a very short distance, एक पत्थर की दूरी पे। तो अगर मैं पत्थर फेंकूंगी तो जितनी भी दूर जाएगा, बहुत ज्यादा दूर नहीं होगा, वो छोटा सा डिस्टेंस होगा। तो एक छोटी दूरी या थोड़ा दूर को कहते हैं अ स्टोन्स थ्रो। एमिनेंटली मतलब बहुत ज्यादा, वेरी हाईली यानी कि अत्यंत। तो ये अत्यंत बढ़िया जगह थी किसके लिए? ऑटर को पालने का एक्सपेरिमेंट करने के लिए। डन, ओके। अब इसी को हिंदी में पढ़ते हैं।
1956 के नए साल की शुरुआत में मैंने दक्षिणी इराक की यात्रा की। तब तक मेरे दिमाग में यह बात आ गई थी कि मैं डॉग के बजाय एक उदबिलाव को रखना चाहता हूँ और यह कि कैमस्फियरना जहाँ पानी घर की एक छोटी सी दूरी पर है, इस प्रयोग के लिए एक विशेष रूप से उपयुक्त स्थान होगा। तो उनको ये लग रहा था ये सबसे बेस्ट जगह रहेगी कैमस्फियरना, तो मैं यहीं पे उदबिलाव या ऑटर को जो है पालूंगा। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी में। When I casually mentioned this to a friend, he as casually replied that I had better get one in the Tigris marshes. अब होता क्या है कि इन्होंने ना ऐसे ही, मतलब कैजुअली का मतलब ऐसे ही बस बात करते करते बात निकल गई, ठीक है। तो उन्होंने बोला अपने दोस्त को कि मुझे ना एक ऑटर को पालने का मन है, मैं सोच रहा हूँ कि एक ऑटर को पालूं। और उनके दोस्त ने भी उतना ही नॉर्मली, उतना ही कैजुअली बोला कि तुम ना एक ऑटर कहाँ से ले आओ, तुम टिग्रिस मार्शेस जो एक जगह है वहां से क्यों नहीं, ऐसा दिखता है टिग्रिस मार्शेस, वहां से तुम जाके एक ऑटर को ला सकते हो। For there, for there they were as common as mosquitoes. कई जगह है ना जहाँ पे मच्छर तो बड़े कॉमन है। लाइक अगर हम बात करें किसी भी जगह की, अगर मैं इंडिया की बात करूँ, आपको ये बात करनी है कि तुम्हें पता है यहाँ पे ना मच्छर पाए जाते हैं, तो आप बोलोगे हाँ तो कौन सी बड़ी बात है, मच्छर हर जगह होते हैं, राइट। बट कुछ जगह हैं जहाँ पर मच्छरों जैसे कई और जानवर हैं जो ज़्यादा पाए जाते हैं, और इसीलिए इस जगह पे ना, जैसे हमारे यहाँ मच्छर बड़े आम होते हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं, वैसे ही यहाँ पर उदबिलाव या ऑटर्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। And were often tamed by the Arabs. We are going to Basra to the Consulate General to collect and answer our mail from Europe. अब होता क्या है कि इनके दोस्त ने बोला कि भाई ये जो जगह है ना टिग्रिस मार्शेस, तो वहीं से एक ऑटर ले आना, क्योंकि यहाँ पर अरब्स जो हैं वो अरबी लोग जो हैं वो जाने जाते हैं ऑटर को पालने के लिए। टेम मतलब उनको पालतू जानवर की तरह ट्रीट करना। अब ये लोग कहाँ जा रहे थे? ये जा रहे थे बसरा नाम की जगह पे, जहां पर ये काउंसलेट जनरल जाने वाले थे। यहाँ इनके लिए यूरोप से एक मेल, एक डाक आने वाला था, जिसका इनको डाक कलेक्ट करना था, पढ़ना था और उसका आंसर भी भेजना था। At the Consulate General, we found that my friend's mail had arrived, but that mine had not. तो गेविन मैक्सवेल कहते हैं कि जब मैं पहुंचे हम दोनों, अ, काउंसलेट जनरल, हमें पता चला कि मेरे दोस्त का डाक तो आ गया है, बट मेरा अभी तक नहीं आया है। क्लियर? चलिए अब वर्ड देखते हैं Tigris marshes. This means marshes along river Tigris in Iraq. तो ये नदी है, अ, टिग्रिस, यहाँ पर मार्शेस जो एरिया है, जो दलदल का एरिया है इराक में, उसे कहा जाता है टिग्रिस मार्शेस। सो इसे कहोगे टिग्रिस दलदल। क्लियर? ओके। जब मैंने अपने एक दोस्त को यूं ही, मतलब ऐसे ही होता है ना, मतलब बता दिया बस, तो वो कैजुअल होता है। सो यूं ही इसके बारे में बताया तो उसने भी यूं ही जवाब दिया। किस बारे में बताया कि मुझे एक ऑटर को, एक उदबिलाव को पालना है, कि मुझे टाइग्रिस मार्शेस से उदबिलाव लेना चाहिए क्योंकि वहां वे मच्छरों की तरह आम थे और अक्सर अरबों द्वारा वे पाले जाते थे। हम यूरोप से आया हमारा डाक लेने और उसका जवाब देने बसरा में महावाणिज्य दूत यानी कि काउंसलेट जनरल के यहाँ जा रहे थे।
महावाणिज्य दूत में हमने पाया कि मेरे मित्र का डाक आ गया था लेकिन मेरा नहीं आया था, और इस वजह से ये जो हमारे ऑथर हैं इन्हें वहाँ पर कुछ टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा ताकि इनका मेल आ जाए। Clear? Okay. I cabled to England and when 3 days later nothing had happened, I tried to telephone. तो इन्होंने क्या किया ना, इन्हें केबल करने की कोशिश की। केबल का मतलब होता है एक तरीके का, अ, यू नो, टेलीग्राम टाइप का होता है जिससे आप अपना संदेश भेजते हो। तो इन्होंने संदेश भेजा इंग्लैंड में और 3 दिन हो गए, 3 दिन तक कोई जवाब नहीं आया। तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने फ़ोन करने की कोशिश की, इन्होंने फ़ोन पे बात करने की कोशिश की। The call had to be booked 24 hours in advance, और आपको 24 घंटे पहले ही इस फ़ोन को बुक करना होता था तब के टाइम पे, यानी अगर आपको कल बात करनी है तो उस फ़ोन को करने के 24 घंटे पहले बुकिंग करनी पड़ती है। On the first day the line was out of order. सबसे पहले उन्होंने बात करने की कोशिश की तो उस दिन टेलीफोन जो सिस्टम है वो काम ही नहीं कर रहा था, लाइन आउट ऑफ ऑर्डर थी। On the second the exchange was close for a religious holiday. दूसरे दिन कोई रिलीजियस छुट्टी थी, उस वजह से बात नहीं हो पा रही थी क्योंकि बंद था, ऑफ था। On the third day there was another breakdown. तीसरे दिन और खराबी आ गई थी कोई, तो उस वजह से बात नहीं हो पाई। माय फ्रेंड लेफ्ट, और अब बहुत टाइम हो गया था तो इनके दोस्त को वापस जाना पड़ा। And I arrange to meet him in a week's time. और यहाँ पर ऑथर ने उनको यू नो बताया कि मैं तुमसे एक हफ्ते के करीबन मिलूंगा। 5 days later my mail arrive. Finally 5 दिनों बाद उनका मेल आ गया। ठीक है, चलिए मेल में क्या लिखा है पढ़ेंगे, पहले केबल का मीनिंग देखें। तो ये जो वर्ड है केबल, इसका मीनिंग है sent a message by telegraph. Telegraph का कोई सिस्टम होता है जिससे मैसेज भेजते हैं, टेलीग्राफ द्वारा संदेश भेजना। तो इन्होंने संदेश भेजा, 3 दिन तक कुछ नहीं हुआ। फिर इन्होंने फ़ोन कॉल ट्राई किया, फ़ोन कॉल 24 घंटे पहले बुक करना पड़ता है, बट बुक कर ही नहीं पा रहे क्योंकि पहले दिन जो है वो काम ही नहीं करी लाइन, दूसरे दिन छुट्टी थी, तीसरे दिन फिर कुछ ब्रेकडाउन खराबी आ गई, और इस तरीके से फाइनली उनके दोस्त को जाना पड़ा बिकॉज ऑब्वियसली इतने टाइम तक कौन वेट करेगा। तो इन्होंने सोच अरेंज किया कि वो एक हफ्ते के टाइम में उससे मिलेंगे एंड 5 दिनों बाद फाइनली जो गेविन मैक्सवेल हैं उनका मेल यानी डाक आ जाता है। चलिए मेल के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए पहले उसको हिंदी में पढ़ लेते हैं। सो, मैंने इंग्लैंड को संपर्क किया और जब तीन बाद, 3 दिन बाद कुछ नहीं हुआ तो मैंने फ़ोन करने की कोशिश की। कॉल को 24 घंटे पहले बुक करना पड़ता था। पहले दिन लाइन खराब थी, दूसरे दिन धार्मिक अवकाश के लिए एक्सचेंज बंद था और तीसरे दिन एक और खराबी हो गई थी। मेरा दोस्त चला गया और मैंने एक हफ्ते में उससे मिलने की व्यवस्था की। 5 दिन बाद मेरा डाक आ गया। अब डाक आ गया फाइनली, तो यानी अब वो वापस जा सकते हैं, राइट। तो अब हम पढ़ते हैं आगे डाक में कुछ, अ, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, जाना पड़ा उनको कि वहीं रुकना पड़ा, etcetera etcetera. I carried it to my bedroom to read, and there squatting on the floor were two Arabs. Beside them lay a sack that squirmed from time to time. They handed me a note from my friend, Here is your otter. तो हुआ क्या कि जैसे इनका डाक आया ना, वो जाकर अपने जो भी काउंसलेट जनरल में इनको घर मिल लिया होगा ना, रहने के लिए कमरा लिया होगा, वहाँ पर इनके बेडरूम में इन्होंने क्या देखा कि दो अरब्स जो हैं वो अपने घुटनों के बल बैठे हुए हैं। स्क्वाटिंग पोजीशन जो होती है, जैसे अगर कोई स्क्वाट करता है, जो अगर एक्सरसाइज वगैरह करते हो तो आपको पता होगा ये कौन सी पोजीशन की मैं बात कर रही हूँ। तो स्क्वाट मतलब घुटनों के बल बैठे हुए थे और इनके पास एक बोरी थी। सैक मतलब होता है सा बोरा, ठीक है, वो उनके बगल में रखा हुआ था और वो बार बार स्क्वर्म कर रहा था। स्क्वर्म का मतलब ट्विस्ट कर रहा है, जैसे मतलब बोरी हिल रही है कि मानो इसमें कुछ तो अंदर है। और उन लोगों ने क्या किया, इनके पास एक नोट था, एक छोटा सा you know संदेश था जो उन्होंने किसको दिया, गेविन मैक्सवेल को दिया। और उस नोट में लिखा था हेयर इज योर ऑटर, ये रहा तुम्हारा उदबिलाव। और किसके थ्रू था ये, इनके दोस्त के थ्रू। यानी इन्होंने अपने दोस्त को ऐसे ही बोला था ना कि मुझे एक उदबिलाव चाहिए, मतलब मैं एक ऑटर को रखना चाहता हूँ एज अ पेट। इन्होंने ऐसे ही बोल दिया था यूँ ही, और उसने भी यूँ ही बोल दिया कि हाँ ले लो टाइग्रेस मार्शेज से, वहाँ बहुत ज़्यादा ऑटर्स मिल जाते हैं। और उन्होंने क्या किया, उनके दोस्त इतने स्वीट हैं कि उन्होंने इस ऑटर को उनके लिए भेज दिया और लिखा here is your otter. Done. चलिए अब शब्दों का मीनिंग देखते हैं। सबसे पहले स्क्वाटिंग देख लो। Squatting is a crouch or sit with one's knees bent and one's heels close to or the back of the thighs. तो मतलब आपका जो हील पोर्शन होता है ना वो आपके थाइस से बिल्कुल पास होगा। जैसे घुटना मोड़ोगे तो आपके हील पोर्शन ऑब्वियसली आपके थाइस को टच कर रहे होंगे। वो पोजीशन उकड़ू बैठना, उसे क्या कहते हैं, स्क्वाटिंग पोजीशन। स्क्वार्म्ड यानी ट्विस्टेड अबाउट, फुदकना, यानी बार बार हिल रहा था वो जो सैक था, जो बोरी थी, क्योंकि उसके अंदर क्या था, एक ऑटर। क्लियर। चलिए इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। मैंने, मैं इसे पढ़ने के लिए, यानी उस डाक को पढ़ने के लिए अपने शयन कक्ष में ले गया और वहां दो अरब आदमी फर्श पर बैठे थे। उनके बगल में एक बोरी रखी थी जो समय समय पर फुदक रही थी। उन्होंने मुझे मेरे दोस्त से एक नोट दिया, यहाँ तुम्हारा उदबिलाव। तो भैया ये रहा तुम्हारा उदबिलाव। सो इस तरीके से फाइनली ऑथर की इच्छा पूरी हो गई। उनका एक जो मन था कि वो अब डॉग को नहीं एक ऑथर को एज अ पेट पालना चाहते हैं, वो फाइनली इच्छा इनकी पूरी हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या होता है अब आता है आपका दूसरा पार्ट, यानी ऑटर के आने के बाद की जो लाइफ है मैक्सवेल की, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और इसके पहले जो कुछ भी बातचीत हुई है आ, कि एग्जैक्टली you know कैसे आया ऑटर, ये सब, वो आपका फर्स्ट पार्ट था। समझ आ गया? चलिए अब दूसरे पार्ट, इस स्टोरी के दूसरे पार्ट की तरफ मूव करते हैं। और ये जो वीडियो है ये आपके पूरे चैप्टर का पहला हिस्सा है। समझ आ गया अब आपको part 1 से मेरा क्या मतलब था? With the opening of that sack began a phase of my life that has not yet ended and may for all I know not end before I do. अब क्या हुआ ना कि जैसे ही उन्होंने बोलते कि मैंने जिस दिन वो बोरी खोली थी उस दिन के बाद से मेरी ज़िंदगी बदल गई। मेरा पूरा जो लाइफ है ना वो एक नया जो होता है ना नया दौर शुरू हुआ मेरी ज़िंदगी का। और ये ऐसा दौर है, दौर है जो मुझे लगता है कि कभी भी ख़त्म नहीं होगा, ऐसा ही चलता रहेगा। एटलीस्ट जब तक मैं हूँ तब तक तो ये ऐसा ही रहेगा। It is in fact thraldom to Otters and otter fixation that I have since found to be shared by most other people who have ever owned one. तो उनका कहना है कि ये ना एक असर है, ये असर है कि जो लोगों ने आज तक ऑटर्स को पाला है और मैं उनसे अगर मिला हूँ, मेरी बातचीत हुई है, तो मैंने देखा है कि एक ना बहुत ही आपको आ, क्या बोलते हैं, एक प्यार हो जाता है ऑटर्स से, आपको ना एक तरीके से एक बॉन्ड फॉर्म हो जाता है। और वही चीज़ है जो ऑथर के साथ भी है, यानी वो इस ऑटर से इतना जुड़ गए हैं, इतना अच्छा बॉन्ड बन गया इनका कि इनकी लाइफ एकदम से चेंज हो गई है और उनको लगता है अब ये लाइफ ऐसी ही चलती रहेगी एटलीस्ट तब तक जब तक वो इस दुनिया में हैं। चलिए वर्ड्स देखते हैं, थ्राल्डम और फिक्सेशन। थ्राल्डम इज ओल्ड फैशन, बहुत ही पुराना शब्द है, इसको अब नहीं यूज़ किया जाता इतना, जिसका मतलब है being under the control of, यानी कि किसी के कंट्रोल में आ जाना, जिस दैट इज गुलामी। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो ऑटर्स की गुलामी का एक असर है, यानी कि आप ना गुलाम बन जाते हो ऑटर्स के, इतना ज़्यादा आपको प्यार हो जाता है उनसे, क्योंकि फिक्सेशन है। फिक्सेशन क्या है? A very strong attachment of feeling, गहरा लगाव, क्योंकि आपको इतना गहरा लगाव हो जाता है ऑटर्स के साथ कि ऐसा लगता है जैसे कि ना मानो एक गुलामी का असर है कि भाई फिर आप वैसे कि वैसे ही रह जाते हो लाइफ टाइम। क्लियर? ओके, अब इसी को हिंदी में देखते हैं। उस बोरी के खुलने के साथ मेरे जीवन का एक ऐसा चरण शुरू हुआ जो अभी समाप्त नहीं हुआ है, और हो सकता है क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे समाप्त होने से पहले समाप्त होगा भी नहीं। और ऐसा कहते हैं और हो सकता है, मतलब ऐसा हो सकता है कि आ, मेरे ख़त्म होने से पहले मैं इस दुनिया से चले जाऊँ, उसके पहले ये जो फेस है, ये जो एक चरण है, वो कभी समाप्त होगा भी नहीं। यह वास्तव में उद्बिलाव के लिए गुलामी है और एक उद्बिलाव केवल उन लोगों द्वारा समझा जा सकता है जिनके पास कभी एक उद्बिलाव रहा हो। यानी कि ये एक गुलामी जैसा है, जैसे आप ना गुलाम बन जाते हो ऑटर के उद्बिलाव के, और ये उद्बिलाव के प्रति एक अलग ही गहरा लगाव है जो सिर्फ वो समझ सकते हैं जिन्होंने कभी भी एक ऑटर को या उद्बिलाव को पाला हो। Clear? Okay. The creature that emerged from the sack onto the spacious tiled floor of the consulate bedroom resembled most of all a very small medievally conceived dragon. तो उन्होंने जैसे ही बोरी खोली जिसके अंदर वो ऑटर था, तो उन्होंने देखा कि एक जानवर है, एक क्रीचर है, प्राणी है, जो कि एक बहुत लाइक जो काउंसलेट जनरल वाला रूम जो था ना, वो बहुत ज़्यादा स्पेस वाला था, लाइक बहुत जगह थी और टाइल्स का बना हुआ था फ्लोर। तो उस फ्लोर पे वो आया और ऐसा लग रहा था जैसे कि पुराने टाइम पे मिडीवली एक ना माना जाता था कि एक तरीके का ड्रैगन होता है कुछ इस तरीके का, तो वो ऐसा ही थोड़ा थोड़ा दिख रहा था। तो जैसे ही वो बोरी के बाहर आया, हाउ क्यूट, तो वो ऐसे लग रहा था जो उस फ्लोर पे था। From the head to the tip of the tail, he was coated with symmetrical pointed scales of mud armor. इनका ये जैसे ही देखते हैं ना इस ऑटर को, तो ये अपने सर से लेके पूरा जो टेल है, यानी कि बिल्कुल एंड ऑफ द पूंछ है, पूरा का पूरा ये कवर्ड था किससे? सिमेट्रिकल यानी एक जैसे, ठीक है, पॉइंटेड यानी नुकीले, और स्केल्स इनकी बॉडी के ऊपर जो बनी होती है चीज़ें, अभी हम देखेंगे, ठीक है, इस तरीके से मतलब स्केल्स टाइप का बना होता है।
और ऑफ मड आर्मर, मतलब इस तरीके से स्केल निकल नहीं रहे थे, ऐसा लग रहा था मिट्टी के ऐसे बने हुए हैं, एक मिट्टी का पूरा कवच पहना हुआ हो जैसे इसने। Between whose tips was visible a soft velvet fur, sorry, like that of a chocolate brown mole. क्या दिया हुआ है कि इनकी बॉडी के ना जो मिट्टी के टाइप का ऐसा बना हुआ था जैसे कवच हो, और उसके बीच बीच में कहीं, मतलब जहाँ मिट्टी नहीं थी थोड़ी बहुत भी, वहाँ बीच बीच में कहीं पे एक सॉफ्ट सा वेलवेटी सा फर दिख रहा था जो बड़ा मुलायम सा होता है, जैसे कि एक चॉकलेट ब्राउन कलर का मोल होता है ना वैसा। क्लियर? चलिए अब फटाफट से वर्ड्स देखते हैं। मिडिवली कंसीव्ड और आर्मर का मतलब। मिडिवली कंसीव्ड का मतलब है an imagination of the middle ages, यानी मिडिल एज जब टाइम था ना, तब के टाइम पे कुछ ऐसा लोग मानते थे कि ऐसा ड्रैगन होता है, दैट इज मध्यकालीन कल्पना। आर्मर क्या है? The metal coverings formerly worn to protect the body in battle. युद्ध के समय एक मेटल का कवरिंग पहना जाता है, आपने देखा होगा ऐसे करके जैकेट टाइप का होता है वो मेटल का, जिससे ना अपने आप को आप प्रोटेक्ट करते हो युद्ध के दौरान, ऑब्वियसली तीर वगैरह से। तो that is what is a कवच। तो ऐसा लग रहा था जैसे मिट्टी का ना कवच पहना हो इसने, इतनी गंदी तरीके से ये मिट्टी से पूरा भर भरा पड़ा है, और जहां पर थोड़ी बहुत मिट्टी नहीं थी वहां से इसका एक्चुअल फर नजर आ रहा था। डन, ओके। चलिए इसी को हिंदी पढ़ते हैं। इस बोरी से वाणिज्य दूतावास के शयन कक्ष के विशाल टाइल वाले फर्श पर जो प्राणी उभरा वह सबसे छोटे मध्ययुगीन रूप से कल्पना किए गए एक ड्रैगन जैसा दिखता था। सिर से पूंछ तक वह मिट्टी के कवच में संपित नुकीले शल्क यानी स्केल्स से ढका हुआ था, जिसके बीच एक चॉकलेट भूरे रंग के छछुंदर यानी मोल की तरह एक नरम मखमली फर दिखाई दे रहा था। तो जैसे कि एक चॉकलेटी ब्राउन कलर का छछुंदर होता है, मोल होता है, वैसा ही कुछ फर दिख रहा था किसका, इस ऑटर का, क्योंकि जहां जहां मिट्टी नहीं थी वहां क्लियरली वो फर देख पा रहे थे। Done, okay. He shook himself and I half expected a cloud of dust. But in fact, it was not for another month that I managed to remove the last of the mud and see the otter as it were in his true colors. क्या दिया हुआ है कि ये जो ऑटर है उसने अपने आप को हिलाया, शेक किया, और जब इसने शेक किया तो ऑथर ने ऐसा माना था, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बहुत सारी धूल निकलेगी, ठीक है, क्लाउड ऑफ डस्ट यानी बहुत ज़्यादा धूल, बट जितनी इन्होंने एक्सपेक्ट की थी ना उतने से डबल धूल निकली है उससे, यानी कि इनकी एक्सपेक्टेशन आधी थी एज कंपेयर टू जितनी धूल उसकी बॉडी से गिरी जब उसने शेक किया। But in fact it was not for another month, but अगले महीने तक ऑथर को क्या करना पड़ा, उसे you know साफ करते थे, वो नहलाते थे और पूरा एक महीना लग गया, और उसके बाद फाइनली जाके ये जो ऑटर है उसकी बॉडी से जितनी भी मिट्टी थी वो फाइनली चली गई। And see the otter as it were in his true colours, और ऑटर एक्चुअली कैसा दिखता है, वो उसका एक्चुअली फर कैसा है, फाइनली ऑथर को देखने को मिला कब, एक महीने के बाद। यानी इसमें इतनी मिट्टी थी, इतनी मिट्टी थी इसकी बॉडी पे कि एक महीना लग गया उसको साफ करते करते।
Mijbil as I called the otter. Maxwell अपने ऑटर का एक नाम रखते हैं, जैसे हर कोई अपने पेट का एक प्यारा सा नाम रखता है, वैसे ही इन्होंने नाम रखा Mijbil. Was in fact of a race previously unknown to science and was at length christened by zoologist Lutrogale perspicillata maxwelli और मैक्सवेल्स ऑटर। तो ये जो पर्टिकुलर ऑटर है ना, इनकी जो रेस है वो बहुत टाइम तक पता ही नहीं था साइंस में कि ऑटर नाम के भी जानवर होते हैं, और इसीलिए जब जूलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने एक नाम रख दिया, क्रिश्चियन का मतलब होता है नाम रखना, एक नाम रख दिया था इन्होंने, वो नाम था ल्यूट्रोग्लेल परस्पिसिलेटा मैक्सवेली, ठीक है। और इसी को छोटे में बोला जाता है, बहुत बड़ा सा नाम है ना, तो शॉर्ट में कहा जाता है मैक्सवेल्स ऑटर। तो Gavin Maxwell, Maxwell's otter, clear. तो फटाफट से वर्ड देख लीजिए, क्रिश्चियन, फिर हिंदी में पढ़ेंगे। क्रिश्चियन मतलब नेम्ड यानी नाम रखा गया, तो जूलॉजिस्ट ने नाम रखा ल्यूट्रीग्लेल परस्पिसिलेटा मैक्सवेली, छोटे में क्या बोलते हैं, लाइक शॉर्ट में क्या बोलते हैं, मैक्सवेल्स ऑटर, क्लियर, ओके। उसने अपने आप को हिलाया और मुझे धूल के बादल की आधी उम्मीद थी, लेकिन वास्तव में एक और महीने तक मैं आखिरी कीचड़ को हटाने और उदबिलाव को उसके असली रंग में देखने में कामयाब रहा। एक महीना लग गया उतनी मिट्टी को साफ करने के लिए। मिजबिल, जैसा कि मैं उदबिलाव को बुलाता था, यानी इन्होंने प्यार से उसका नाम मिजबिल रखा था और ज्यादा प्यार से इसको मिज बुलाएंगे आगे जाके। वास्तव में एक जाति का था जो विज्ञान के लिए पहले अज्ञात थी और लंबे समय तक जीव विज्ञानी द्वारा इसे लूट्रोगेल परस्पिसिलेटा मैक्सविली या मैक्सवेल के ऑटर द्वारा नामित किया गया। तो बहुत टाइम तक इसका नाम क्या रख दिया गया, मैक्सवेल्स ऑटर या Lutrogale perspicillata maxwelli. Clear, okay. For the first 24 hours, Mijbil was neither hostile nor friendly. He was simply aloof and indifferent, choosing to sleep on the floor as far from my bed as possible. अब देखिए एक क्रीचर है, कितने समय से वो अपनी जगह पे रह रहा है, अपने सराउंडिंग में रह रहा है। अब नए लोगों के साथ या नए पर्सन के साथ अडाप्ट करने में, एडजस्ट करने में उसको टाइम लगेगा, है ना। कोई भी क्रीचर हो, कोई इंसान ही क्यों ना हो, जब नई जगह पे जाता है तो उसे थोड़ा टाइम लगता है वहाँ के लोगों से घुलने मिलने के लिए, वहाँ पर अडाप्ट करने के लिए, राइट। तो यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर ऑटर है, मिजबिल है, उसको 24 घंटे तक यानी एक दिन तक जो है वो बहुत ज़्यादा ऐसे हॉस्टाइल नहीं था कि जैसे बहुत, अ, यू नो प्रतिरोध कर रहा हो कि नहीं नहीं मेरे भाग रहा है या यू नो काटने की कोशिश कर रहा है, जो भी, ऐसा कुछ नहीं था। ना ही वो बहुत फ्रेंडली बिहेव कर रहा था कि खेल रहा हो ऑथर के साथ, कुछ नहीं। ना तो वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव में था, ना ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव में। हाँ, बट वो बहुत अलग अलग रह रहा था, अलूफ एंड इंडिफरेंट, अकेला थोड़ा रहना पसंद कर रहा था। Choosing to sleep on the floor, और उसने जो है जब रात को सोने का समय आया तो वो सोने के लिए एक जगह चूज कर ली उसने, जो कि मैक्सवेल, अ, के जो बेड है, जो पलंग है, उससे काफ़ी दूर था। यानी कि वो अभी इतना घुले मिले नहीं थे किसके साथ, गेविन मैक्सवेल के साथ। तो उसने कोशिश की कि वो उनके पलंग से काफ़ी दूर जाके सोए, क्योंकि अभी वो दोस्त नहीं बने हैं।
The second night, Mijbil came onto my bed in the small hours and remained asleep in the crook of my knees until the servant brought tea in the morning, and during the day he began to lose his apathy and take a keen, much too keen interest in his surroundings. अब होता क्या है कि पहली बार तो उसने क्या किया कि वो उस बेड से जितना दूर हो सकता उतना सोया, बट अगले दिन खुद ब खुद वो अडेप्ट होने लगा। तो उसने क्या किया, वो जो ऑथर का बेड है उस पे जाके सो गया। कहाँ सोया वो? ऑथर का जो क्रूक ऑफ द नी है। अभी इसका मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पर देखो ये घुटना जैसे ही मोड़ रहे हैं ना, ये नी है घुटना, जैसे ही आप बेंड करते हो मोड़ते हो तो यहाँ पर ना एक स्पेस क्रिएट हो जाती है आपके घुटने के जस्ट पीछे, वहाँ जाके वो सो गया। क्लियर? एंड कब तक सोता रहा? जब तक वहाँ पर जो सेवक है, जो सर्वेंट है, वो चाय लेकर नहीं आए, मतलब सुबह तक वो वहाँ सोता रहा। और दिन के दौरान वो अपनी जो एक एपथी थी, जो एक यू नो उसका अनफ्रेंडलीनेस था या एक अलग ही हटके बिहेवियर चल रहा था उसका, वो उसने खोना मतलब धीरे धीरे छोड़ना चालू किया। और अब वो अपने आसपास की जो भी चीज़ें हैं उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेने लग गया। डन। चलिए वर्ड्स देखते हैं फटाफट से। सबसे पहले हॉस्टाइल, इसका मतलब होता है अनफ्रेंडली यानी विरोधी व्यवहार, ठीक है। मतलब आपको ना मतलब ऐसा होता है कि नहीं मतलब मेरे को दूर ही रहना है, that is what is hostile. Aloof and indifferent is keeping a distance, अलग और उदासीन, बहुत अलग अलग रहना, डिस्टेंस रखना, दूर दूर रहना, that is aloof and indifferent. Next word है क्रूक ऑफ द नी, इसका मतलब है soft inside part where you bend your knee. जैसे ही आप अपना घुटना मोड़ते हो तो जो बिल्कुल पीछे का एक सॉफ्ट सा हिस्सा बन जाता है, स्पेस बन जाती है, वो होता है क्रूक ऑफ द नी, नरम अंदर का हिस्सा जहां आप अपना घुटना मोड़ते हैं। और एपथी है एब्सेंस ऑफ इंटरेस्ट, उदासीनता, तो जो उसका लैक ऑफ इंटरेस्ट था अब बहुत ज्यादा इंटरेस्ट में चेंज हो रहा था, ठीक है। चलिए अब इसी का हिंदी देखते हैं। पहले 24 घंटों के लिए मिजबिल ना तो प्रतिरोधी था और ना ही मित्रत्व था, वह बस अलग रह रहा था और उदासीन था। जितना संभव हो सके मेरे बिस्तर से उतना दूर फर्श पर सोना चुन रहा था, यानी उसको लग रहा था मैं वहीं सोऊं, ठीक है, बहुत दूर दूर, मैं इनसे बहुत दूर रहूं और फ्रेंडली नहीं रहूंगा क्योंकि वो जानता नहीं है ऑथर को। दूसरी रात मिजबिल आधी रात के बाद के समय में मेरे बिस्तर पर आ गया और मेरे घुटनों के बल सोता रहा जब तक कि सेवक सुबह चाय नहीं ले आया। और दिन के दौरान वह अपनी उदासीनता खोने लगा और एक अत्यंत बहुत अत्यंत रुचि अपने वातावरण में लेने लगा। तो जो भी उसका वातावरण है आसपास का, सब में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो बिल्डअप करने लगा। डन, ओके। नेक्स्ट है, I made a body belt for him and took him on a lead to the bathroom, where for half an hour he went wild with joy in the water, plunging and rolling in it, shooting up and down the length of the bathtub underwater and making enough slosh and splash for a hippo.
अब होता क्या है कि ये बोलते हैं कि इन्होंने ना, कभी भी कोई जैसे जानवर होता है, कोई भी पेट होता है, तो आप ना उसका एक बॉडी बेल्ट बनवाई लेते हो जिसको पहनाकर, लाइक जानवर को पहना के आप उसको वॉक कराने ले जाते हो ताकि वो आपके पीछे पीछे चल सके। आप पकड़ लेंगे वो जो उसको बॉडी बेल्ट में जो लगा हुआ है रस्सी टाइप जो भी, वो पकड़ोगे तो वो ना आपके पीछे पीछे आता रहेगा, राइट। नहीं तो इधर उधर भागेगा, आप कैसे पकड़ोगे, भागते रहोगे। तो इसीलिए पहला इसे ट्रेन किया जाता है। तो इन्होंने भी ऑटर के लिए एक बॉडी बेल्ट खुद बनाया और फिर उसको ना हमेशा अपने जो भी उसको जहाँ ले जाना होता था उसे वो पकड़ कर ले जाते थे, राइट। तो इस बार वो उसको कहाँ लेकर गए, बाथरूम में लेकर गए, जहां पर ऑटर आधे घंटे के लिए पानी में पागलों की तरह खेलता रहा क्योंकि उसको बहुत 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 मजा आ रहा था पानी में। इस you know ऐसे, अ, स्प्लैश और स्प्लॉश देखने के लिए, यानी जब आप छप छप करते हो तो पानी ऊपर आता है, छप छप की आवाज़ आती है, तो वो सब चीज़ों से बहुत मजा आ रही थी। वो प्लंज कर रहा है, रोल कर रहा है, कूद रहा है, घूम रहा है, पानी में ऊपर नीचे जा रहा है बाथटब में, और इस तरीके से उसको बहुत मज़ा आ रहा था। जैसे कि एक हिप्पोपोटामस जो होता है ना, वो भी पानी में इसी तरीके से एंजॉय करता है, उसी तरीके से ऑटर भी पानी के अंदर ऐसी सब चीज़ें कर रहा था, उसको बहुत मज़ा आ रहा था, आ, पानी में एंजॉय करते हुए। क्लियर? चलिए बहुत सारे वर्ड्स हैं, देख लीजिए। प्लंजिंग जो है वो है फॉलिंग एंड सिंकिंग, डूबने वाला, ठीक है। तो प्लंज करना है यानी वो ऊपर जा रहा है फिर डूब रहा है, फिर जा रहा है फिर डूब रहा है। अभी एक, एक जी I F दिखाऊंगी आपको जिसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। स्लॉश एंड स्प्लैश मतलब छप छप की आवाज़ जो होती है ना, स्प्लैश करना, वो कहलाता है स्प्लॉश एंड स्प्लैश। क्लियर? ओके। मैंने उसके लिए एक बॉडी बेल्ट बनाया और उसे बाथरूम में ले गया, जहां आधे घंटे के लिए वह पानी में खुशी से झूमता रहा, उसमें कूदता और लुढ़कता था। बाथटब की लंबाई को पानी के भीतर ऊपर नीचे करता रहा और दरियाई घोड़े की तरह पानी में छप छप करता रहा। तो बढ़िया मजे से वो एंजॉय कर रहा है पानी में, जैसे एक छोटू सा बच्चा करता है। Clear? Okay. This was, this I was to learn is a characteristic of otters. Every drop of water must be, so to speak, extended and spread about the place. तो यहाँ दिया हुआ है कि भाई इनको ऐसा लगता है कि एक ऑटर का ना ये कैरेक्टरिस्टिक होता है, सिर्फ मिज का नहीं था, बाकी जितने भी उदबिलाव होते हैं सबका ये एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि उनको पानी, अगर कहने के लिए कहा जाए सो एज टू स्पीक, कि पानी की हर एक बूंद फैली हुई हर जगह पूरी जगह पर होनी चाहिए। मतलब एक जगह पानी ठहरा हुआ उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद, इसलिए पूरा पानी फैलाना पसंद करते हैं। A bowl must at once be overturned, or if it will not be overturned, be sat in and splashed in until it overflows. तो एक जो पानी का बर्तन है वो पूरी तरीके से उल्टा देना चाहिए, यानी पानी का बर्तन भरा पड़ा है तो वो पानी ऐसा क्यों है भाई, हर जगह फैला हुआ क्यों नहीं है, तो वो पूरा बोल उल्टा देगा ताकि पानी फैले और उसको मजा आता था। अगर ऐसा कुछ है कि नहीं हो पा रहा है, है ना, वो बोल वो नहीं उल्टा कर पा रहा है, तो फिर वो उसके अंदर बैठ जाएगा और तब तक छप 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 करता रहेगा जब तक पूरा पानी बाहर ना आ जाए। Water must be kept on the move and made to do things. When static, it is wasted and provoking. तो ऑटर्स का ये मानना था कि पानी जो है वो हमेशा मूवमेंट होनी चाहिए, उसमें हिलता रहना चाहिए, पानी इधर उधर होना चाहिए, क्योंकि अगर पानी स्टैटिक है, रुका हुआ है, या पानी जो है वो कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहा, फैला हुआ नहीं है एवरीथिंग, तो इसका मतलब पानी क्या है, वेस्ट हो रहा है अकॉर्डिंग टू ऑटर्स। और ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रोवोकिंग होता है, उनको बड़ा उत्तेजित करता है, परेशान करता है, इरीटेट करता है, और इसीलिए वो पानी को क्या करते हैं, अभी पूरी तरीके से गिरा देते हैं, या तो बोल को उल्टा कर देंगे या उसमें बैठ के पानी को इतनी बार छप छप करेंगे कि पूरा पानी बाहर चला जाए। क्लियर? चलिए वर्ड्स देखते हैं। So to speak which means as it were, one could say this, इतनी बात करने के लिए, लाइक अगर हमें कहना हो, इतनी बात करनी हो तो भैया ये है। प्रोवोकिंग यानी कॉजिंग एंगर और सम अदर रिएक्शन, या तो गुस्सा निकालना या फिर कोई और रिएक्शन उत्तेजित करना, उसे कहते हैं प्रोवोकिंग। तो ये जो पानी रुका हुआ पानी है वो कहीं ना कहीं ऑटर का गुस्से का जो एक इरिटेशन जो है वो बाहर ले आता था। क्लियर? चलिए वर्ड्स अब पूरा पढ़ लिया, अब फटाफट से हिंदी देखते हैं। यह मुझे सीखना था, उदबिलाव की एक विशेषता है, पानी की एक एक बूंद को वे हर जगह फैलाते हैं। एक कटोरा एक बार में पलट जाना चाहिए, या अगर इसे पलटा नहीं जा सकता तो उसमें बैठ जाना चाहिए और तब तक छप छप करना चाहिए तब तक कि पानी पूरा बह ना जाए। तो ये चीजें पसंद थी किसको, हर एक ऑटर को। पानी को हमेशा चलता हुआ दिखना चाहिए, स्थिर होने पर वह बर्बाद और उत्तेजक होता है, ऐसा ऑटर्स का मानना है कि भैया पानी ना बहता रहे, बस बहता हुआ पानी इज समथिंग जो उनको पसंद है, और अगर पानी रुका हुआ है तो वो वेस्ट हो रहा है और वो एक तरीके से ऑटर्स को उत्तेजित करता है, गुस्से में ले आता है। Done? Okay. Two days later, Mijbil escaped from my bedroom as I entered it, and I turned to see his tail disappearing round the bend of the corridor that led to the bathroom. अभी यहाँ क्या दिया हुआ है कि ये पानी वाला इंसिडेंट हुआ ना, उसके दो दिन बाद उन्होंने नोटिस किया कि mijbil जो है वो अपने उनके जो कमरा है, ऑथर का कमरा, उससे ना गायब हो गया। और कहाँ गया वो, ऑथर देख पा रहे थे कि उसकी जो पूंछ है ना वो धीरे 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 गायब होते जाते हुए दिख रही थी उस कोने पे, उस बेंट पे जहां से बाथरूम आता है, यानी वो बाथरूम में जा रहा था। By the time I got there, जब तक वहां पर ऑथर पहुंचे, he was up on the end of the bathtub and fumbling at the chromium taps with his paws. तो जब तक ये पहुंचते हैं बाथरूम में देखने के लिए कि ये क्या कर रहा है, अ, mijbil, वो देखते हैं कि mijbil तब तक बाथ टब के ऊपरी एंड पे, हाई एंड पे, लास्ट एंड पे पहुंच चुका था और वहां पर वो जो नल बने हुए हैं, जो क्रोमियम के नल बने हुए हैं, उस पे पूरे अपने पॉज से जो है कोशिश कर रहा है, पंजों से कोशिश कर रहा है कि वो खुल जाए। तो इस तरीके से इनको मजा आता है पानी में, ऑटर्स को खेलने में, इनका फेवरेट चीज है पानी में खेलना, ठीक है। तो वो पूरी कोशिश कर रहा है, फम्बलिंग यानी अपने कुछ भी हाथ से ऐसे ऐसे कुछ भी कर रहा है, आना जब आप यू नो पता नहीं होता, आपको स्किल पता नहीं होती, आप कुछ भी जब करते हो ना तभी उसको फम्बलिंग कहते हैं। तो वो अपने जो ये नल है उस पर बस अपने आप पंजे मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं कि भैया ये खुल जाए तो पानी निकले तो मैं उसमें खेलूं। क्लियर? चलिए वर्ड्स देखते हैं फटाफट से, फम्बलिंग और क्रोमियम। फम्बलिंग यानी trying to do something in a clumsy manner, बहुत ही हौच-पौच तरीके से जब आप कोई एक्टिविटी करते हो उसे कहते हैं फम्बलिंग, विच मीन्स अनाड़ी तरीके से कुछ करने की कोशिश करना। क्रोमियम क्या है? क्रोमियम एक सब्सटेंस है, hard white metal use to make taps. Metal होता है जिसे नल बनाते हैं, इसे क्रोमियम ही कहा जाता है। Done? Okay.
दो दिन बाद मेरे शयन कक्ष में प्रवेश करते ही mijbil भाग गया और मैंने देखा कि उसकी पूंछ गलियारे के मोड़ की ओर गायब हो रही है और उस मोड़ से क्या आता है भाई, जो बाथरूम की ओर ले जाती है। जब तक मैं वहां पहुंचा वह बाथ टब के अंत तक पहुंच चुका था और अपने पंजों से क्रोमियम के नलों को खोलने की कोशिश कर रहा था। तो देख रहे हैं आप, एक बार उसने देख लिया ना कि इससे नल खुलता है, पानी आता है, तो वो खुद खोलने की कोशिश कर रहा है। चलो कोशिश कर रहा है पर नल खोल थोड़ी लेगा यार, ऑटर है, क्या ही कर लेगा ये। आगे पढ़ते ही होता क्या है। I watched amazed. In less than a minute, he had turned the tap far enough to produce a trickle of water and after a moment or two achieved the full flow. यहाँ ऑथर शॉक्ड थे, अमेज्ड थे, सरप्राइज्ड थे, क्योंकि उन्होंने देखा कि ऑटर ने आधे मिनट से भी कम समय में उस नल को इतना तो खोल दिया था कि उससे थोड़ा-थोड़ा पानी आए। यहाँ पर ट्रिकल ऑफ वाटर मतलब थोड़ा-थोड़ा जब पानी आता है ना ऐसे, उसे कहते हैं ट्रिकल। और फिर थोड़ी देर बाद उसने फिर कोशिश की और फाइनली पूरा जो जोर से पानी आता है पूरा फ्लो पानी का आने लगा। तो उसने पूरी कोशिश की एंड उसने नल ओपन कर लिया। ये चीज देखकर ऑथर सरप्राइज थे। He had been lucky to turn the tap the right way. On later occasions, he would sometimes screw it up still tighter, chittering with irritation and disappointment at the tap's failure to cooperate. क्या दिया हुआ है यहाँ पे कि इस बार ऑटर जो है लकी थे। अब देखिए जो नल होता है आपको ना एक डायरेक्शन में खोलना पड़ता है, घुमाना पड़ता है। अगर आप सही डायरेक्शन में करोगे टर्न तो वो खुल जाएगा, पानी आ जाएगा। अगर आप गलत डायरेक्शन में उसको टर्न करोगे तो वो और टाइट हो जाएगा और, और नहीं खुलेगा, राइट। तो लकी था उस दिन कि नल उसने सही डायरेक्शन में टर्न किया। कभी-कभी होता था कि वो नल खोलने की कोशिश करता बट उल्टी जगह पे कर गलत डायरेक्शन में टर्न कर लेता, तो वो और ज़्यादा टाइट हो जाता नल, और उसकी वजह से जो है वो इरिटेट होता कि भैया पानी नहीं आ रहा है, ये नल ना मेरे साथ कॉपरेट नहीं कर रहा है, और इसीलिए वो बहुत ज़्यादा इरिटेशन में ना अजीब अजीब आवाज़ें निकालते, चिटर करते, ताकि you know वो ये चीज़ दिखा सके कि भाई मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, नल ना मेरी सुन नहीं रहा है। क्लियर? ओके, चलिए वर्ड्स देखते हैं। ट्रिकल और चिटरिंग। ट्रिकल मतलब flow in a small stream, बहुत ही थोड़ी सी लहर बहना पानी की, बूंद बूंद कर बहना, टपकना। चिटरिंग यानी मेक अ ट्विटरिंग और चैटरिंग साउंड, एक अलग ही तरीके की आवाज़ जो कि चहचहाना या बकबक टाइप की जो चह चह करके आवाज़ होती है उसे कहा जाता है चिटरिंग। डन? ओके, चलिए फटाफट से देखते हैं इसको हिंदी में। मैंने देखा, चकित हो गया। एक मिनट से भी कम समय में उसने पानी की बूंद बूंद निकालने के लिए नल को काफी हद तक खोल दिया था और एक या दो पल के बाद पानी का पूरा प्रवाह भी प्राप्त कर लिया था। वह नल को सही दिशा में मोड़ने में भाग्यशाली था। वह अन्य अवसरों पर नल को गलत दिशा में मोड़ देता था जिससे वह कस जाता, और जब पानी उसमें से नहीं बहता था तो mijbil निराश हो जाता। तो mijbil बड़े निराश हो जाते कि यार ये क्या है, मतलब मैं नल को खोल रहा हूँ, खुल नहीं रहा, पानी नहीं आ रहा, तो बड़े परेशान हो जाते और फिर अपना इरिटेशन शो करते। क्लियर? ओके।
Very soon Midge would follow me without a lead and come to me when I called his name. अब धीरे धीरे क्या हुआ ना, अब मिज को बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि आ जाओ मिज, या उसको ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी। अब धीरे धीरे मिज जो है वो बिना किसी you know ऐसे डायरेक्शन दिए आ जाता था। इवन अगर ऑथर उसको बुलाते थे कि मिज या mijbil, तो वो सुनकर ऑथर के पास आ जाता। He spent most of his time in play. Otter क्या करता पूरा टाइम, ज्यादातर अपना समय वो खेलने में बिताता। He spent hours shuffling a rubber ball round the room like a four-footed saucer player, using all four feet to dribble the ball, and he could also throw it with a powerful flick of the neck to surprising height and distance. कैसे खेलता वो बॉल से? वो क्या करता ना, बहुत घंटों तक जो एक बॉल है उसको अपने चार पैर हैं इसके, आप देख सकते हो, तो चारों पैर से ना वो बॉल को ड्रिबल करता। ड्रिबल मतलब ऐसे करके ड्रिबल करते हैं बॉल को, तो that is what is dribble करना, ठीक है। अभी वैसे बहुत ज़्यादा ही चल रहा है ड्रिबल ड्रिबल, जो रील फैंस हैं उनको पता चल गया होगा कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ना वो ड्रिबल कर रहा है ऐसे बॉल को, और ये वो चारों पैर से करता था, ऐसा लगता है कि चार पैर वाला सॉसर प्लेयर है ये। साथ ही साथ वो इसको फेंक भी सकता था, थ्रो भी कर सकता बॉल को। कैसे? वो ना बॉल को अपना ये जो ये नेक होता है क्या, ये नेक है जो गर्डन, उसको ऐसे जोर से you know मारता ताकि उस झटके से बॉल जो है वो एक बहुत ज्यादा बड़ी हाइट पे या बहुत ज्यादा दूरी पे चली जाए। तो इस तरीके से स्मार्टली खेलता कौन, ऑटर या कह लीजिए मिज। क्लियर? चलिए वर्ड देख लो, flick. Flick means what? A quick light movement, झटका, यानी वो अपने गर्दन से एक झटका देता फटाफट बॉल को और वो ऊपर जाती या फिर थोड़ी दूर पे चली जाती। क्लियर? ओके। बहुत जल्द मिज बिना किसी मार्गदर्शन के मेरे पीछे चलता और जब मैं उसका नाम पुकारता तो वह मेरे पास आ जाता। उसका ज्यादातर समय खेल में ही बीतता था। वह रबर की गेंद को चार फुट के फुटबॉल खिलाड़ी की तरह कमरे के चार फुट नहीं, चार फुट मतलब यहाँ पे चार पैरों से, ठीक है, चार पैरों के फुटबॉल खिलाड़ी की तरह कमरे के चारों ओर घुमाने में घंटों बिताता। गेंद को ड्रिबल करने के लिए चारों पैरों का उपयोग करता और वह इसे गर्दन के एक शक्तिशाली झटके के साथ आश्चर्यजनक ऊंचाई और दूरी तक फेंक सकता था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मिज क्या करता था, तो जो पानी वाली एक्टिविटी है वो आपको पता होनी चाहिए, फिर बॉल से कैसे खेलता था वो पता होना चाहिए आगे जाके, क्योंकि बहुत इंफॉर्मेशन है। ये चैप्टर आपके लिए बहुत बड़ा है, बहुत सारी चीजें और आपको सारी चीजें ध्यान में रखनी है, तो कोशिश करना इसको एंजॉय करो, ठीक है, जैसे कि आप अपने पेट के बारे में पढ़ रहे हो, अदरवाइज बोरिंग हो गया ना आपके लिए तो आप सच्ची में भूल जाओगे, ठीक है। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना है खुद से, इसको मजे से पढ़ना है कि अरे वाह यार क्या जानवर है, क्या क्या चीजें कर रहा है। Clear? Okay. But the real play of an otter is when he lies on his back, movement and juggles with small objects between his paws. अब मुझे नहीं पता आपने कभी जगलिंग देखी है कि नहीं। कई लोग होते हैं ना जो ऐसे बहुत सारी चीजों को ऐसे बैलेंस करते हैं, लाइक वो ऐसे फेंकते हैं फिर दूसरी चीज को पकड़ लेते हैं, समझ आ रहा हो आई होप आपको। ये जगलिंग कहलाता है, यानी एक साथ उसी समय पे बहुत सारी चीजों को ना बैलेंस करना, संभालना, उसे जगल करना कहा जाता है। तो इसको भी जगलिंग पसंद थी, ऑटर जगलिंग कर लेता था। कैसे?
सबसे ज़्यादा इसको मज़ा आता था जब ये अपनी पीठ के बल लेट जाता, ठीक है, और छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं वो अपने पंजों के बीच में जगल करता है, यानी जो छोटी-छोटी चीज़ें उसके पास कोशिश करता है एक समय पे उन सबको बैलेंस कर ले। Marbles were Midge's favourite toys for this pastime. और जगलिंग करते वक्त उसका सबसे फेवरेट ऑब्जेक्ट होता था मार्बल्स। मार्बल्स क्या होते हैं? कंचे, ठीक है। तो कंचों को ना वो ऐसे ऐसे बैलेंस करता अपने पॉज के बीच में। He would lie on his back, पीठ के बल लेट जाता, rolling two or more of them up and down his wide flat belly without ever dropping onto the floor. तो उसकी बहुत बड़ा सा पेट है, बेली है और फ्लैट है, है ना, वाइड फ्लैट बेली, यानी मोटा पेट नहीं है उसका, फ्लैट बेली है। और वो लेट जाता है ऐसे, और उसके बाद बहुत दो चार कंचे जो है उनको ऐसे ऐसे हवा में उछालता और अपने पॉज के बीच में उसको बैलेंस करता। मतलब इमेजिन करो कितना इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग होगा इस क्रीचर को ऐसे करते हुए देखना। और आज तक कभी भी उसने एक भी कंचे को गिराया नहीं था फ्लोर पे, इतना बढ़िया जगलर था ये। क्लियर? ओके। जगल्स का मतलब होता है continuously toss into the air and catch a number of objects so as to keep at least one in the air while handling the others. मतलब ऐसे आप उछालते हो ताकि एक हवा में रहे, फिर आपके बाकी आप हाथ में पकड़ लो, फिर फेंको, फिर फेंको, तो ऐसे एक हवा में होता है, एक होता है, बहुत ही बढ़िया एक्टिविटी होती है, बट आपको बहुत फोकस चाहिए होता है, तो वो चीज़ होती है जगलिंग, यानी एक साथ कई चीज़ें संभालने का जो खेल होता है उसे आप कहते हो जगल करना। डन? ओके। लेकिन एक उदबिलाव का असली खेल तब होता जब वह अपनी पीठ के बल लेट जाता और अपने पंजों के बीच छोटी-छोटी वस्तुओं को एक साथ संभालने की कोशिश करता। इस क्रीड़ा के लिए कंचे मिज के पसंदीदा खिलौने थे। वह अपनी पीठ के बल लेट जाता और उनमें से दो या अधिक को अपने चौड़े सपाट पेट के ऊपर और नीचे घुमाता, बिना किसी को फर्श पर गिराए। तो ये नेक्स्ट एक्टिविटी है जो आपको पता होनी चाहिए about Midge. Done? Okay. Oh, so we are done. So इस तरीके से Chapter खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। ये सिर्फ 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 आपके part 1 है वीडियो का, यानी कि आपकी स्टोरी के पहले दो हिस्से जो हैं वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो 1 और 2 डन है। अब बचता है तीसरा स्टोरी और चौथा स्टोरी जो इसी Chapter में है, जो आपको मैं अगले वीडियो में बताऊंगी। समझ आ गया? क्योंकि मैं अगर वो दोनों भी इसमें इंक्लूड कर देती, वीडियो दो ढाई घंटे का हो जाता, फिर आप ही बोलते मैम बहुत सारी चीज़ें हम भूलते जा रहे हैं। तो कोशिश करना इस वीडियो को बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ लो और आगे की स्टोरी बुक से मत पढ़ना, वो हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, तभी आपको अच्छे से याद हो जाएगी। तो या अभी के लिए इतना ही आज के टॉपिक के लिए। बट फटाफट से मैं आपको बता देती हूँ अबाउट द वेबसाइट, क्योंकि जैसे आपने इस वीडियो को देखा वैसे ही अगर आप बाकी के कोर्सेज को एक्सप्लोर करना चाहते हो, वीडियोस को देखना चाहते हो, तो आपके पास एक बहुत बेहतरीन विकल्प होता है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट विजिट करना। उसके लिए आपको सिर्फ एक छोटी सी चीज़ करनी है, आप गूगल पे जाके टाइप कर दीजिए magnet brains dot com, website पे Click करो और आपके सामने ये पेज उपस्थित हो जाएगा। अब इसी पेज पे आपके सारे कोर्सेज हैं, देखिए सारे कोर्सेज की लिस्ट है जो आप चूज कर सकते हो, आपको क्या पढ़ना है। इंग्लिश मीडियम Click करेंगे तो इंग्लिश मीडियम के सब्जेक्ट की वीडियोस आएंगी, हिंदी मीडियम पर Click करेंगे आपका हिंदी करिकुलम का वीडियो आएगा, UP Board का अलग से मेंशन है। स्पोकन इंग्लिश पे Click करोगे तो आपको इंग्लिश क्लासेस मिलेंगी जहां पर आप जो है नए नए शब्द सीखते हैं अंग्रेजी के, आप तरीके सीखते हैं इंग्लिश में कैसे बात करना है, कैसे शॉपिंग करनी है, रेस्टोरेंट में कैसे बिहेव करना है, क्या मिस्टेक्स हैं जो आप इंग्लिश में करते हो, कैसे आप बुक रीड कर सकते हो, तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं तो आप उसमें जाके एक्सप्लोर कर सकते हो। थर्ड आता है आपके पास एन टी एस सी और ओलंपियाड, जिस पे क्लिक करके आप कई ऐसे वीडियोस देखेंगे जिसमें आपका ज्ञान डेफिनेटली बढ़ने वाला है। ऑल्सो जो बाकी के टॉपिक्स हैं वो आपको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन करने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बिकॉज आप में से कई लोगों का इनमें से कोई ड्रीम होगा, जैसे I I T JEE crack करना, नीट क्रैक करना, UPSC क्रैक करना, SSC, bank, RRB etcetera. तो ये सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के वीडियोस भी Magnet Brains पे अवेलेबल है, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो कोशिश करो अभी से इसकी छोटी-छोटी प्रैक्टिस, थोड़े-थोड़े क्वेश्चंस स्टार्ट कर दो, ताकि आपको ना क्लियर हो जाए कि मैं एग्जैक्टली क्या चाहता हूँ, मेरा क्या गोल होना चाहिए, कितनी प्रेपरेशन लगेगी, कैसे पढ़ना है, ठीक है। तो सपोज आज के लिए मान लेते हैं आप इंग्लिश मीडियम का कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, तो क्लिक कर दीजिए इंग्लिश मीडियम पे, आपके सामने सारी क्लासेस आएंगी, उस क्लास को चूज करिए जिसका भी वीडियो आपको देखना है। सपोज आपने class 10th पे क्लिक किया, इस पे क्लिक करने से आपके सामने सारे सब्जेक्ट्स की लिस्ट आएगी। अब उस सब्जेक्ट पे क्लिक कीजिए जो आप पढ़ना चाहते हैं। मान लेते हैं इंग्लिश पढ़ना है आपको, तो यहाँ तो इंग्लिश मौजूद है नहीं, तो स्क्रॉल कीजिए, जैसे ही स्क्रॉल करेंगे आपको इंग्लिश दिख जाएगा और उस बुक को चूज कर लीजिए जिसका आपको वीडियो देखना है। सपोज फर्स्ट फ्लाइट क्लिक कीजिए, आप क्या आएंगे भाई, चैप्टर्स की लिस्ट, वो चैप्टर पे क्लिक करो जो वीडियो चाहिए, क्लिक करिए यूनिट 1 पे, सपोज फॉर एग्जांपल, तो लेटर टू गॉड का वीडियो प्ले होना चालू हो जाएगा। सो इस तरीके से बाकी के चैप्टर्स को भी एक्सप्लोर कर सकते हो, बाकी के कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हो। मेक श्योर एक बार magnet brains dot com visit जरूर करो। डन, ओके। सो इस तरीके से हम आ चुके हैं आज के वीडियो के अंत में। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। ऑल्सो आप एक्साइटेड हो कि आगे क्या हुआ स्टोरी में, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा इंसिडेंट होने वाला है फ्लाइट के अंदर, तो उसकी बात करेंगे कब भाई, अगले वीडियो में, जो आपको मिलेगा बहुत जल्द। तब तक खुद का सबका ध्यान रखिए। Thank you so much for watching, bye.